बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my Sehar Haroon kitchen. दोस्तों, आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं मटर पुलाव। लखनऊ की बहुत ज़्यादा फ़ेमस है ये। तो लखनऊ में जिस तरह से बनाया जाता है मटर पुलाव, बहुत ज़्यादा वो टेस्टी बनता है, लेयर वाला बनता है, यानी परत वाला। तो चलिए हम बनाना शुरू कर देते हैं और इसका टेस्ट बिल्कुल बिरयानी की तरह ही आता है। तो देख लेते हैं हमने यहाँ क्या क्या लिया है। यहाँ लिया है मैंने 500 ग्राम ये चावल और ये लॉन्ग बासमती राइस है। तो मैं यही वाला चावल यूज़ करती हूँ क्योंकि ये बहुत अच्छा बनता है और हल्का भी रहता है ये वेट में और बहुत ज़्यादा लॉन्ग भी हो जाता है। इसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ लिए 300 ग्राम ये मटर। तो फ्रोज़न मटर ली है मैंने, आप चाहें तो फली वाली भी यूज़ कर सकते हैं। इसको मैंने अच्छी तरह से पाँच मिनट पहले भिगो दिया था, फिर तीन चार बार अच्छी तरह से वॉश कर लिया है और ये बिल्कुल रेडी हो गई है। इसको हम पंद्रह मिनट के लिए भिगोएँगे। यहाँ लिया है मैंने लहसुन, अदरक, प्याज का पेस्ट, जिसमें एक प्याज है, दो लहसुन है और तीन इंच अदरक का टुकड़ा है, जिसका मैंने फाइन पेस्ट बनाकर बिल्कुल तैयार कर लिया है। इसमें मैंने कोई भी गरम मसाला नहीं पीसा है, ना और कोई चीज़ पीसी है, क्योंकि यहाँ मैं बिरयानी मसाला यूज़ कर रही हूँ। कोई भी ब्रांड का आप ले सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो यहाँ मैंने एक चम्मच ही सिर्फ यूज़ किया है। और यहाँ लिया है मैंने चावल के अकॉर्डिंग, क्योंकि इस चावल को हम अलग से गलाएंगे 90 परसेंट पानी में। तो इसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ कुछ गरम मसाला लिया है, जैसे आठ से दस लौंगे हैं, छोटी इलायची है, बादियान के फूल हैं, जो बिरयानी को बहुत अच्छा टेस्ट देते हैं, ये स्टार हनीस कहते हैं इन्हें, और बड़ी इलायची है। और चावल के अकॉर्डिंग नमक लिया है, यानी आधा किलो चावल है तो कम से कम हम इसमें दो लीटर पानी रखकर इसको उबालेंगे। तो उसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ दो बड़े चम्मच भर कर नमक लिया है। नमक हम बाद में टेस्ट भी कर लेंगे। और दो हमने लिए हैं बे लीफ यानी तेज़ पत्ता, और लिया है हमने केवड़ा वाटर, और इसके अलावा हम इसमें फूड कलर भी यूज़ करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम मटर की हमें ग्रेवी बनानी है, वो हम बना लेते हैं। तो गैस की तरफ चलते हैं। ऑयल रख दिया है और ऑयल हमने दो बड़े चम्मच डाला है। और यहाँ लिए मैंने कुछ काजू और बादाम, क्योंकि इससे टेस्ट जो है वो बहुत अच्छा आता है और ये सर्व करते टाइम हम इसे ऐड करेंगे। तो इसे हम पहले हल्का सा फ्राई कर लेते हैं ताकि ये थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए। ये पूरी तरह ऑप्शनल है, आप अगर डालना चाहें तो डाल सकते हैं और स्किप करना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। तो इसको हम निकाल लेते हैं। तेल हमारा अच्छी तरह से गर्म है, तो इसमें मैं एक छोटी इलायची और आधा बादियान का फूल, दो लौंग और एक तेज़पत्ता मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। और इसके साथ ही मैं इसमें ये जो मसाला हमने तैयार करा है ये ऐड कर देती हूँ।
और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक सिर्फ हमें जितने मटर में अकॉर्डिंग, मटर के अकॉर्डिंग ही ऐड करना है, क्योंकि चावल का नमक हम वो चावल में ही डालेंगे। तो यहाँ ये मैंने आधा चम्मच इसमें नमक ऐड कर दिया है। तो इसको हम कम से कम 10 मिनट के लिए भून लेते हैं, ताकि मसाला अच्छी तरह से भुन जाए और कच्चापन जो है वो बिल्कुल निकल जाए। मसाले को भुनते हुए हो गए हैं आठ मिनट। अब हम इसमें ये मैंने यहाँ थोड़ा सा दही लिया है और इसमें मैंने पानी डाल दिया है थोड़ा सा, तो हम ये डाल देते हैं और इसको हम तुरंत चलाएँगे ताकि ये फट ना जाए। और जब भी आप दही डालें तो आप गैस का फ्लेम जो है वो स्लो कर दें। तो अच्छी तरह से हम चला लेते हैं। अब इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे मटर। तो सारी मटर हम इसमें ऐड कर देते हैं और ये मटर जो है वो पाँच मिनट में ही गल जाती है, तो बस इसे हम गलने देते हैं। और अब हम इसमें अभी कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, इसे हम ढककर पाँच मिनट के लिए पका लेते हैं। पाँच से छः मिनट हो गए हैं और देख लेते हैं मटर को। तो मटर हमारी पूरी तरह से टेंडर हो गई है। अब हम इसमें डाल देते हैं जो हमने बिरयानी मसाला लिया था वो हम ऐड कर देते हैं। अच्छी तरह से इसे चला देते हैं और इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा पानी, क्योंकि मसाला डाला है और वो जल ना जाए। तो ये बिल्कुल परफेक्ट कुक हो गई है। आप चेक कर लें, अगर पाँच मिनट में मटर आपकी नहीं गलती है तो आप थोड़ा सा और इसे गला लें। तो कलर देखिए इसका कितना अच्छा आ गया है। तो इसको हम करते हैं दूसरी गैस पर साइड पे रख देते हैं और अब हम चावल उबालने का प्रोसेस करते हैं। चावल को हमने भिगो दिया था, तो भीगे हुए भी इसे पंद्रह मिनट हो, होने ही वाले हैं। तो चलिए, हाँ हमने पानी ले लिया है और दो लीटर से ज़्यादा ही पानी लिया है हमने इसमें। तो सबसे पहले हम इसमें बे लीफ डाल देते हैं। उसके बाद हम बादियान के फूल, इलायची, लौंग और छोटी इलायची, और ये नमक लिया है हमने, ये पानी के अकॉर्डिंग लिया है। तो ये सारा ही हम इसमें डाल देते हैं और इसमें अच्छा सा एक बॉयल आने देते हैं। उधर मटर हमारी टेंडर हो गई है तो बस हमें चावल गलाने हैं। तो पानी में आ गया है अच्छी तरह से बॉयल और हमने ये चावल भिगो लिए थे पंद्रह मिनट पहले ही और अब हम इसे डाल देते हैं और इसको हम 80 परसेंट तक ही कुक करेंगे, क्योंकि 20 परसेंट हम कुक करेंगे इसको, दम लगाएँगे इसमें मटर के साथ, एक लेयर मटर की लगाएँगे और एक लेयर इसकी। तो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको दिखाती जाऊँगी। तो चलिए इसे हम पहले 80 परसेंट तक पका लेते हैं। हो गए हमारे 80 परसेंट तक कुक। तो चलिए अब हम इसे ड्रेन करके लाते हैं और इस प्रोसेस में बिल्कुल भी टाइम ना लगाएँ, वरना चावल हमारे ख़राब हो जाएँगे। चावल को हमने ड्रेन कर लिया है और चावल के हमने दो पार्ट कर लिए हैं। एक पार्ट हमने इसमें ही छोड़ दिया है और एक पार्ट हमने ये यहाँ रख लिया है। अच्छी तरह से ये टेंडर हो गए हैं, एट्टी परसेंट जितना हमें करना था। उसके बाद अब हमने ये मटर वाली ग्रेवी ली है, तो हम इसमें थोड़ी थोड़ी ये भी डालते जाएँगे। अच्छी तरह से हम इसे फैला देते हैं। और इसके बाद जो हमने चावल लिए थे इसको अब हम डाल देते हैं। थोड़े से हम रोक लेंगे चावल। अब इस गरम मसाले का कोई काम नहीं है, क्योंकि इसका फ्लेवर जो हमें चाहिए था वो आ गया है पूरी तरह, तो इसे हटा देते हैं। और बाकी बची हम जितनी भी ये बची है इस सारी हम इसमें डाल देते हैं, फैला देते हैं इसको अच्छी तरह से। इसके बाद हम इसमें हरी मिर्चें भी लगा देंगे। और जितने बाकी के चावल बचे हैं ये हम सारे ही इसमें डाल देते हैं। इसके बाद हमने यहाँ ये केवड़े वाटर में फूड कलर जो है वो थोड़ा सा घोल के रख लिया है, इस तरह से ये भी डाल देते हैं।
और थोड़ा सा देसी घी, ये भी हम इसमें थोड़ा सा डाल देते हैं, क्योंकि खुशबू जो है इससे बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। और इसको हम कवर करके रख देते हैं गैस पर। रख दिया है, इसे इसकी लिड से कवर कर देते हैं। गैस का फ्लेम हम ऑन कर देते हैं और शुरू के पाँच मिनट हम इसे फुल फ्लेम पे रखेंगे और फुल फ्लेम के बाद पाँच मिनट के बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे रखेंगे। तो इस पर मैं ये पानी से भरा हुआ जग रख देती हूँ ताकि जो स्टीम है वो बिल्कुल भी बाहर ना निकले। तो अब हम इसे आपको दस मिनट बाद दिखाएँगे।
तो देखा दोस्तों, कितनी जल्दी और आसानी से हमारा ये शाही लखनवी मटर पुलाव बिल्कुल बनकर रेडी हो गया है। और पास से मैं दिखा देती हूँ आपको कि इसका लुक कितना ज़्यादा अच्छा आया है और ये टेस्ट में भी बहुत ज़्यादा औसम बना है। तो अगर आप लोगों को मेरी ये डिश पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। हमें अपनी दुआ में याद रखें। मैं मिलती हूँ ऐसे ही मज़ेदार और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।